Hello and welcome again to Pathfinder. This is our economy series और economy सीरीज का लेक्चर नंबर 22 ये यहाँ पे हम कर रहे हैं। इस लेक्चर के अंदर आज हम बात करेंगे कि इंडिया के अंदर जो टैक्स स्ट्रक्चर है किस तरीके का है, कितने प्रकार के टैक्सेस होते हैं, डायरेक्ट इनडायरेक्ट टैक्स में क्या अंतर है और स्पेशली uh, जो एग्ज़ाम के पर्सपेक्टिव से कुछ चीज़ें इंपॉर्टेंट है uh, यहाँ पे हम चर्चा करेंगे। Digital Tax, ये uh, जिसे Google Tax कहते हैं, ये क्या है, किस तरीके से वर्क कर रहे हैं, क्यों ये चर्चा के अंदर है। अपार्ट फ्रॉम this यहाँ पे GST है, मिनिमम अल्टरनेटिव टैक्स है, AMT है, ये किस तरह से वर्क करते हैं और कुछ अदर रिलेटेड जो टर्म्स हैं, सरचार्ज है, सेस क्या होता है, Tobin Tax, Pigovian Tax, ये कैसे वर्क करते हैं, इन सब चीज़ों को यहाँ पे डिस्कस करेंगे एग्जाम के पर्सपेक्टिव से। तो जो टैक्सेशन रिलेटेड पोर्शन है वो सब इस लेक्चर में हम यहाँ पे कंप्लीट करेंगे। आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले this is a brief introduction about me. My name is Rahul Bhardwaj and uh, ये मेरा टेलीग्राम चैनल है जिस पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। सेशन का पीडीएफ आपको यहाँ पे प्राप्त हो जाएगा। पूरी economy सीरीज है जिसके प्लेलिस्ट जो है इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। वीडियो का जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है उसमें आप प्राप्त कर सकते हैं। इसके अलावा प्लस पे जो फ्री क्लासेज हैं Unacademy के प्लस प्लेटफॉर्म पे, उसके लिए आप मुझे इस लिंक पे फॉलो कीजिए। और यहाँ पे आपको मिल जाती है crack prelims MCQ series, prelims के लिए उसे आप ज़रूर देख सकते हैं। Uh, कुछ अपडेट्स हैं यहाँ पे uh, आप Unacademy से जुड़ सकते हैं अपनी वन पॉइंट सॉल्यूशन के रूप में यूपीएससी प्रिपरेशन के लिए, जहाँ पे आपको complete syllabus time bound manner में, daily live classes, doubt solving session, complete study material printed form में, answer writing test series, C set, optional जैसे रिसोर्सेज एक प्लेटफॉर्म पे मिल रहे हैं। तो ये आप जा सकते हैं कॉम्बो Subscription के साथ और अभी आपको तीन महीने से छः महीने तक एक्स्ट्रा यहाँ पे फ्री मिल रहा है। Subscription लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं, जब आप उस पर क्लिक करें क्लिक करेंगे तो अपनी नीड के अकॉर्डिंग प्लान चूज़ कर सकते हैं, जैसे एक साल, दो साल, जो भी आपको आवश्यकता है। Then put the code R B live, okay, to get the maximum discount and personalise guidance also. चलिए आगे बढ़ते हैं और एक और अपडेट ये है कि आपका अल्ट्रा कॉम्बैट हो रहा है, मतलब जो नेक्स्ट संडे है वहाँ पे आपको free test, scholarship test available रहेगा। और again this link is there in description box. ये फ्री टेस्ट है जहाँ पे आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं, अपनी प्रिपरेशन को असेस कर सकते हैं और इसके अलावा जो काफ़ी सारी स्कॉलरशिप्स हैं वो भी जीत सकते हैं। टैक्स सिस्टम पे आते हैं। देखिए कुछ टर्म्स होती हैं उनको समझते हैं और ये डायरेक्ट और इनडायरेक्ट टैक्स का क्या कॉन्सेप्ट है इसे समझने का प्रयास करते हैं। दो चीज़ें यहाँ पे हैं। फॉर एग्जांपल एक व्यक्ति है जो इनकम टैक्स यहाँ पे दे रहा है, ठीक है ना, इनकम टैक्स दे रहा है और जो इनकम टैक्स व्यक्ति दे रहा है उसका बर्डन भी उसी व्यक्ति के ऊपर है, है ना, और आईटीआर भी उसी ने फाइल यहाँ पे किया है तो गवर्नमेंट को जमा भी वही करा रहा है। तो इस केस में क्या होगा, जो इनिशियल बर्डन है टैक्स का, जिसे हम कहते हैं टैक्स इम्पैक्ट, ये दो टर्म है, इनको याद रखिएगा। टैक्स इम्पैक्ट क्या होता है और टैक्स इंसिडेंस क्या होता है। इम्पैक्ट का मतलब है कि इनिशियल बर्डन टैक्स का किसके ऊपर आ रहा है, फाइन। जैसे गवर्नमेंट को यहाँ पे जमा किया तो इनिशियल बर्डन इनकम टैक्स वाले केस के अंदर व्यक्ति पे ही आ रहा है और फाइनल बर्डन है ना, फाइनल बर्डन भी इसी पे आ रहा है, मतलब इसी की जेब से खर्चा हो रहा है। तो टैक्स इंसिडेंस और टैक्स इम्पैक्ट दोनों क्या है, एक ही एंटिटी, एक ही पर्सन पे है।
ये होता है डायरेक्ट केस का सिनेरियो, जिसके एग्जाम्पल होंगे इनकम टैक्स जो कि इंडिविजुअल की इनकम पे लग, लग रहा है, कंपनियों की इनकम पे लगता है उसे हम कॉर्पोरेट टैक्स, कॉर्पोरेट टैक्स कहते हैं या कंपनी टैक्स कहते हैं, कॉर्पोरेशन टैक्स कहते हैं। तो इस तरीके से ये डायरेक्ट टैक्स के एग्जाम्पल है। क्यों है डायरेक्ट टैक्स? क्योंकि इसके अंदर जो इनिशियल बर्डन है, क्या है इनिशियल जो बर्डन है जिसे हम कह रहे हैं टैक्स इम्पैक्ट, वो और जो फाइनल बर्डन है, फाइनल बर्डन है या जिसे हम कह रहे हैं टैक्स इंसिडेंस, वो एक ही एंटिटी पे है, मतलब डायरेक्ट हो रहा है। दूसरा केस होता है, मान लीजिए आप कहीं पे मोबाइल खरीदने जाते हैं, मोबाइल परचेज करने जाते हैं, fine, and let us say कि आपका जो यहाँ पे है दस हज़ार रुपये का वो एम आर पी है, not M R P, उसका कॉस्ट यहाँ पे है, और फिर उस पर वो GST और ऐड करेगा। वो कहेंगे ये दस रुपये, दस हज़ार रुपये का आपका uh, ये मोबाइल पड़ेगा, या इसको हम सौ रुपये का कर लेते हैं, ईजी बनाते हैं एग्जाम्पल को। आप जाते हैं वो वहाँ पे जो दुकानदार है वो आपसे कहेंगे कि ये सौ रुपये का मोबाइल है, लेकिन इसके ऊपर GST और ऐड होगा। Let us से अज्यूम कि अट्ठारह परसेंट का GST लगता है, तो इसका जो प्राइस हो गया वो कितना हो गया, एक सौ अट्ठारह रुपये यहाँ पे हो गया, फाइन। अब GST रिटर्न जो भी भरा जाएगा, मतलब जो इनिशियल बर्डन है, ठीक है, वो किसके ऊपर है, वो जो रिटेलर है, दुकानदार है, वो वहाँ पे सरकार को जमा कर रहा है अपने GST रिटर्न के अंदर, जो भी वो रिटर्न भर रहा है, तो वहाँ पे वो दुकानदार पैसा तो जमा कर रहा है, आ, लेकिन जो अल्टीमेट बर्डन है वो किस पे है, कंज्यूमर के ऊपर है, क्योंकि हमारी जेब से ये पैसा जा रहा है, ठीक है। इसी तरह से प्रोडक्शन के केस के अंदर रहेगा। प्रोडक्शन के केस के अंदर जो कंपनीज़ हैं, मान लीजिए कोई कंपनी है जो कि कोई भी प्रोडक्ट यहाँ पे बना रही है, प्रोडक्ट यहाँ पे बना रही है, उसके लिए रॉ मटेरियल यूज़ हो रहे हैं, तो उन सब रॉ मटेरियल पे टैक्स आपका लगता है। तो यहाँ पे मान लीजिए GST पे करना पड़ रहा है कंपनी को, तो जो GST का पेमेंट हो रहा है या जो भी टैक्सेस हैं, ठीक है, उसका जो फाइनल बर्डन है वो किस पे, कंज्यूमर पे शिफ्ट हो रहा है। तो यहाँ पे इस केस पे हम क्या देख रहे हैं कि जो फाइनल बर्डन है वो किसी दूसरी एंटिटी पे है, और जो इनिशियल बर्डन है मतलब जो टैक्स का इम्पैक्ट है वो किसी दूसरी एंटिटी पे है। तो इस केस में ये हो जाते हैं इनडायरेक्ट टैक्सेस, जहाँ पे टैक्स इम्पैक्ट मतलब इनिशियल बर्डन और फाइनल बर्डन मतलब टैक्स इंसिडेंस दोनों अलग अलग एंटिटीज़ में ये होते हैं इनडायरेक्ट टैक्स के एग्जाम्पल। इसमें आएगा आपका GST, ओके, और बहुत सारे इसमें एग्जाम्पल्स आ सकते हैं, एक्साइज ड्यूटी है, GST है और वैट और इस तरह की ये सारी चीज़ें इसके एग्जाम्पल के रूप में आएंगी। डायरेक्ट टैक्स का हम एग्जांपल ले रहे हैं और डायरेक्ट टैक्स में इनकम टैक्स तो आता ही है, तो इनकम टैक्स आप सभी जानते हैं, उसमें ऐसा कुछ नहीं है। इसी तरह से कंपनियों की इनकम पे जो लग रहा है उसे हम कॉर्पोरेशन टैक्स कह रहे हैं। प्रेजेंट के अंदर, वर्तमान में इंडिया के अंदर जो कॉर्पोरेशन टैक्स रेट है बाईस प्रतिशत किया गया है, इसे बहुत कम कर दिया गया है, ओके, बाईस प्रतिशत है और नई कंपनियों के लिए ये फिफ्टीन परसेंट है। तो काफ़ी कम्पिटिटिव बनाने के लिए इंडिया की economy को टैक्स का जो अवॉइडेंस है या फिर इवेजन है, टैक्स की चोरी को रोकने के लिए, प्रॉफिट शिफ्टिंग को रोकने के लिए, यहाँ पे ये जो टैक्स रेट है इनको कॉम्पिटिटिव बनाया गया है। तो these are the things related to the direct indirect tax related concept, ये थे टैक्स इम्पैक्ट इंसिडेंस को ध्यान रखिए। अब हम बात करेंगे डायरेक्ट और इनडायरेक्ट जो टैक्सेस हैं। एग्जाम्पल मैंने आपको बता दिए हैं। डायरेक्ट टैक्स के अंदर क्या होगा, tax is levied on the income और the profit of a individual और कंपनी। इंडिविजुअल के आ, की जो इनकम है उस पर लग रहा है तो इनकम टैक्स हो गया, कंपनी पे लग रहा है वो कॉर्पोरेशन टैक्स का एग्जाम्पल हो गया। तो आपको याद होगा हमने बजट किया था प्रीवियस जो हमारे सेशंस थे वहाँ पे मैंने आपको बजट के रिगार्डिंग जो भी टर्म्स होती हैं, कैसे पढ़ते हैं, क्या है फिस्कल डेफिसिट, वो सब चीज़ें हमने पढ़ी थी। अगेन जो बच्चे नए हैं वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट का लिंक है, उसको जाके देख सकते हैं। अब यहाँ पे बजट में हमने देखा था कि जो रेवेन्यू पार्ट है गवर्नमेंट का, रेवेन्यू जो आपका रिसिप्ट है, रेवेन्यू रिसिप्ट का मैक्सिमम पार्ट क्या होता है, टैक्स रिलेटेड जो पार्ट होता है, टैक्स रेवेन्यू। टैक्स रेवेन्यू के अंदर आप यहाँ पे देख रहे हैं, ये जैसे हालांकि ये लास्ट ईयर बजट है, बट यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि अगर सौ पैसे यहाँ पे इनकम हो रही है तो उसमें से लगभग एटीन परसेंट जो है, जो भी पैसा हमारे पास आ रहा है, अब उसके अंदर चाहे रेवेन्यू रिसिप्ट हो या कैपिटल रिसिप्ट हो, non debt creating capital receipt यहाँ पे इंक्लूड की गई है, तो आप देखोगे लगभग एटीन परसेंट कॉर्पोरेशन टैक्स से आ रहा है, सेवनटीन परसेंट जो है इनकम टैक्स से आ रहा है, तो ये थर्टी फाइव परसेंट डायरेक्ट यहाँ पे टैक्सेस से मिल रहा है हमें। फाइन। तो गवर्नमेंट के पास जो पैसा आता है, मान लीजिए यहाँ पे सौ रुपये गवर्नमेंट के पास आ रहे हैं, तो उसमें से थर्टी फाइव जो रुपीज़ हैं वो कहाँ से आ रहे हैं, डायरेक्ट टैक्सेस से आ रहे हैं। इसी तरह आप देखोगे इनडायरेक्ट टैक्स के रूप में, इनडायरेक्ट टैक्स के रूप में अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो we have this customs, custom duty जो भी चीज़ें बाहर भेजी जा रही हैं, है ना, इंटरनेशनल लेवल पे जो भी इंपोर्ट एक्सपोर्ट हो रहा है उस पर लगाई जा रही हैं। एक्साइज ड्यूटी लगाई जाती है, ठीक है, उत्पादन शुल्क ये है, GST है, तो इस तरह से GST को अगर आप देखोगे एटीन परसेंट है, एक्साइज ड्यूटी सेवन परसेंट है, ट्वेंटी फाइव हो गया, फोर परसेंट आपके कस्टम्स हैं, twenty nine percent something is there. तो आप देखोगे ट्वेंटी नाइन रुपीज़ कहाँ से आ रहे हैं, इनडायरेक्ट टैक्स से आ रहे हैं। इनडायरेक्ट टैक्स से यहाँ पे ट्वेंटी नाइन रुपीज़ की इनकम हो रही है। तो सौ रुपये गवर्नमेंट के पास है, उसमें से आप देखोगे थर्टी फाइव प्लस ट्वेंटी नाइन लगभग sixty four something percentage is there, जो कि गवर्नमेंट को टैक्स से प्राप्त हो रहा है। फाइन। बोरोइंग गवर्नमेंट ने यहाँ पे बीस रुपये की ट्वेंटी परसेंट समथिंग की हुई है। तो ये चीज़ें आपको यहाँ पे ध्यान रखनी है। इसी तरह से ये इनडायरेक्ट टैक्सेस हैं जो अभी हमने देखा वो वर्क कर रहे हैं। Indirect tax manufacturing, sale of the goods, इन सब चीज़ों पे लगाए जाते हैं। GST इसका बहुत सिंपल सा एग्जाम्पल। अब पहले हम डायरेक्ट टैक्सेस को देखेंगे। इनकम टैक्स, कॉर्पोरेशन टैक्स के बारे में मैंने आपको बताया। अब यहाँ पे हमारे पास जो है Minimum अल्टरनेटिव टैक्स आएगा। इस पे आने से पहले एक और आपको ये ट्रेंड यहाँ पे दिखा दूँ कि किस तरीके से गवर्नमेंट जो है, ये लगभग गवर्नमेंट का बारह प्रतिशत आ गया है लेटेस्ट जो बजट है, ये पिछले बजट का है। यहाँ पे अगर ग्रॉस टैक्स रिसिप्ट देखोगे, मतलब गवर्नमेंट को टैक्स में कितना पैसा मिल रहा है, अगर उसको जीडीपी के परसेंटेज के रूप में देखा जाए तो ये लगभग एट प्रेजेंट ग्यारह से बारह प्रतिशत है। इसमें अगर आप देखेंगे तो डायरेक्ट टैक्स के थ्रू जो कलेक्शन है वो ज़्यादा है, ऑलमोस्ट सिक्स परसेंट है, और इनडायरेक्ट टैक्स के थ्रू फाइव परसेंट कलेक्शन है। मतलब डायरेक्ट टैक्स के थ्रू हमें ज़्यादा पैसा मिल रहा है। ये अच्छी बात है, डायरेक्ट टैक्स के थ्रू ज़्यादा पैसा ही कलेक्ट होना चाहिए। क्यों? क्योंकि इसे प्रोग्रेसिव माना जाता है।
प्रोग्रेसिव क्यों माना जाता है? जैसे जैसे इनकम बढ़ रही है वैसे वैसे आपका टैक्स बढ़ रहा है। इनडायरेक्ट टैक्स के केस में ऐसा नहीं है, कितना ही अमीर आदमी हो और कितना ही गरीब आदमी हो सबको बराबर टैक्स देना होगा। मान लीजिए कोई टूथपेस्ट खरीदने जाता है तो उस पर जो GST लग रहा है, अब वो अंबानी खरीदने जाएंगे तो भी यही लगेगा, या कोई भी और व्यक्ति खरीदने जाता है तो उसके ऊपर भी यही लगेगा। तो मतलब नहीं है GST कि अमीर आदमी है तो उस पर ज़्यादा लग जाएगा या कम लग जाएगा, इसलिए ये इनडिफरेंट है, ठीक है। प्रोग्रेसिव जो है डायरेक्ट टैक्स को माना जाता है और ये अच्छी बात है कि डायरेक्ट टैक्स का कलेक्शन है। और अभी अगर हम देखें तो रिसेंटली गवर्नमेंट प्रयास कर रही है डायरेक्ट टैक्स कलेक्शन को बूस्ट करने का। ओवरऑल यहाँ पे प्रयास किया जा रहा है जीडीपी का ट्वेंटी परसेंट तक हमारा टैक्स कलेक्शन हो और तो बहुत अच्छा यहाँ पे रहेगा। काफ़ी सारी डेवलपमेंट एक्टिविटीज़ हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्डिंग है, ठीक है, जहाँ पे इस पैसे का खर्चा किया जा सकता है, वेलफेयर ऑब्जेक्टिव्स हैं। अब डायरेक्ट टैक्स को ही हम कर रहे हैं। डायरेक्ट टैक्स के अंदर एक है मिनिमम अल्टरनेटिव टैक्स, MAT क्या होता है, इसी तरह से AMT होता है, ये क्या होता है, इनको देखते हैं। फिर Google Tax वगैरह ये डायरेक्ट टैक्स के एग्जाम्पल्स में ही आएंगे। तो देखिए कई बार क्या होता है, जो कंपनीज होती हैं, कंपनियां क्या करती हैं, अपना जो है प्रॉफिट दिखाती हैं कि हमें बहुत सारा प्रॉफिट हुआ है, अपने उनके जो भी शेयर होल्डर्स वगैरह हैं उनको वो प्रॉफिट यहाँ पे इस तरह से डिस्ट्रीब्यूट करती हैं, ठीक है, वो सारी चीज़ें हैं। प्रॉफिट जो बुक उन्होंने किया है, डिविडेंड्स पे कर रही हैं अपने प्रॉफिट को जो यहाँ पे दिया जाता है, प्रॉफिट शेयरिंग की जाती है शेयर होल्डर्स के साथ, उसे हम डिविडेंड कहते हैं। डिविडेंड दिए जा रहे हैं, कंपनी बता रही है हम प्रॉफिट बुक कर रहे हैं। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि वही कंपनी जो इतने सारे प्रॉफिट्स को शेयर कर रही है वो अपना जो टैक्सेबल इनकम है, क्या है टैक्सेबल जो इनकम है, उसको बताती है कि हमारी टैक्सेबल इनकम तो ज़ीरो है या बहुत कम है, है ना, जितनी होनी चाहिए उसके कंपैरिजन में वो बहुत कम बताती है। तो इस तरह की जो कंपनीज होती हैं उन्हें जीरो टैक्स कंपनियां कहते हैं। ये कैसे पॉसिबल हुआ? ये पॉसिबल ऐसे होगा कि कंपनियां जो अपना प्रॉफिट और लॉस ये देख रही हैं, फाइन, वो अपना कैलकुलेट करती हैं कंपनीज एक्ट के अंतर्गत, या फिर अपना जो टैक्स वो पे कर रही हैं वो इनकम टैक्स के अंतर्गत उसको टैक्स पेमेंट को लेती हैं। अब होता क्या है, काफ़ी सारे कंसेशंस दिए जाते हैं, ठीक है, काफ़ी सारे इंसेंटिव्स इनको दिए जाते हैं इनकम टैक्स लॉ के अंतर्गत, तो उसका ये फ़ायदा उठाते हैं और अपनी जो टैक्सेबल इनकम है उसको ज़ीरो दिखाते हैं या बहुत कम रिड्यूस कर दे, मतलब बहुत कम कर देते हैं, उसे रिड्यूस कर देते हैं। मान लीजिए सौ रुपये पे टैक्स देना था तो उसको बीस रुपये दिखा देंगे या फिर ज़ीरो कर देंगे कि ये ये कंसेशन है, इस इस तरह से ऐसे हुआ। तो ये ये प्रॉब्लम हमारे सामने आई लेट एटीज़ के अंदर, और इस प्रॉब्लम को डील करने के लिए एक आ, जो है नया जो टैक्स है वो लाया गया और इसी को हम कहते हैं मिनिमम अल्टरनेटिव टैक्स। ये इंट्रोड्यूस किया गया with the help of finance act 87 जो एनेक्ट होता है, इफेक्ट में आता है एटी नाइन के अंदर, और बाद में इसे हटाया गया, फिर री इंट्रोड्यूस किया गया। So present it is at present ये आपका वर्क में है। क्या होगा यहाँ पे कहा जाएगा कि जो टैक्स हम कंप्यूट कर रहे हैं बाय अप्लाइंग द फिफ्टीन परसेंट, है ना, fifteen percent on book profit. आपने जो प्रॉफिट बुक किया है उसके ऊपर ही हम पंद्रह परसेंट लगाएंगे, हमें मतलब नहीं है कि आपने किस तरीके से क्या कैलकुलेशन किया है, जो प्रॉफिट आपने बुक किया है उस पर फिफ्टीन परसेंट लगेगा, ठीक है। जिस, जिसके थ्रू ज़्यादा कैलकुलेशन आ रही है वहीं पे आप पेमेंट कर दीजिए। तो ये किया जाएगा। इसके अंदर जो surcharge लगता है, सेस लगता है, वो अलग होता है। surcharge सेस क्या होता है, टैक्स के ऊपर टैक्स मान लीजिए, इसके ऊपर भी अभी हम आएंगे, अलग से टॉपिक हैं। तो अभी के लिए इतना समझिए, टैक्स के ऊपर एक तरह का टैक्स हो गया surcharge. मान लीजिए आप सौ रुपये टैक्स के रूप में दे रहे हैं, फाइन, और यहाँ पे क्या है, दस परसेंट का surcharge आपको देना है, दस परसेंट का surcharge, तो सौ रुपये का टैक्स आप दे रहे हो, दस परसेंट का surcharge है, तो सौ रुपये में दस रुपये और जुड़ जाएगा, क्योंकि सौ का दस परसेंट दस हो जाता है, और एक सौ दस रुपये आपको पे करना है। MAT एट प्रेजेंट जो मिनिमम अल्टरनेटिव टैक्स है, ये एट प्रेजेंट आपका क्या है, एप्लीकेबल है केवल कॉर्पोरेट जो टैक्स पेयर हैं उन्हीं के ऊपर एप्लीकेबल है। लेकिन धीरे धीरे इसको क्या किया गया, जो अदर टैक्स पेयर्स हैं, जो इंडिविजुअल टैक्स पेयर्स हैं, उनके ऊपर भी लागू किया गया। क्योंकि होता क्या है, काफ़ी बार इंडिविजुअल जो टैक्स पेयर्स होते हैं जिनकी इनकम बहुत ज़्यादा है, फाइन, वो काफ़ी सारे टैक्स कंसेशंस लेते हैं और अपनी इनकम को कम दिखा के और टैक्स जो बेनिफिट है वो लेते हैं और टैक्स काफ़ी कम पे करते हैं। तो उस केस के अंदर ऐसा ना हो, इसलिए ये A M T alternate minimum tax का कॉन्सेप्ट लागू किया गया। मतलब ये वही MAT वाला कॉन्सेप्ट है, मिनिमम अल्टरनेटिव टैक्स वाला जो कॉन्सेप्ट है, इसको आपने क्या किया, ये MAT था कॉर्पोरेट टैक्स पेयर पे लागू, इसको आपने क्या किया, जो भी नॉन कॉर्पोरेट टैक्स पेयर्स हैं उनके ऊपर इसको लागू कर दिया in the form of alternate minimum tax. तो Alternate Minimum Tax क्या करेगा, एक फ्लोर आपका फिक्स कर दिया गया है, परसेंटेज ऑफ टैक्स आपका फिक्स कर दिया गया है, जहाँ पे आ, आपको क्या करना होगा, percentage of the taxes that filer must pay to the government, जहाँ पे AMT के अंदर आपने कर दिया कि इतना परसेंट आपको पे करना पड़ेगा। जैसे नॉन कॉर्पोरेट जो टैक्स पेयर है उसके लिए आपने 18.5% की ये रेट यहाँ पे जो भी टोटल इनकम एडजस्टेड है उसके ऊपर 18.5% की आपने टैक्स लगा दिया। कोई मतलब नहीं है आपने क्या डिडक्शन लगाए हैं क्या नहीं लगाए हैं, तो ये एक पर्टिकुलर इनकम लेवल होता है उसके ऊपर ये आपके AMT वर्क करता है, फाइन है। और यहाँ पे अगर आपको कोई भी इनकम हो रही है फॉरेन एक्सचेंज और ये जो है आपके I F S C ये सेंटर है, यहाँ से इनकम हो रही है, उस पर नौ प्रतिशत की दर से ये लगाया जाएगा। इतना डीप में नहीं जाते हैं, बस आप ये ध्यान रखिए AMT क्या होता है, किस पे लगाया जाता है, क्यों लगाया जाता है, M A T minimum alternative tax क्या है, क्यों लाया गया है, जीरो टैक्स कंपनीज क्या हैं, क्यों ये जीरो टैक्स दिखा पाती हैं, ये सब चीज़ें। तो AMT क्या हो रहा है, नॉन कॉर्पोरेट टैक्स पेयर पे एक तरह से लग रहा है, फाइन, और MAT आपका कंपनियों के ऊपर लगता है। तो ये डिफरेंस आपको ध्यान रखने हैं, डायरेक्ट टैक्स के अंतर्गत आएंगे। अब आते हैं Digital Tax के मुद्दे पे, और ये बहुत ही इंटरेस्टिंग है, काफ़ी ज़्यादा चर्चा में रहा है।
Digital Tax का कॉन्सेप्ट बड़ा सिंपल सा है। और जितनी भी ऐसी कंपनीज़ हैं, जैसे हम बात करें फेसबुक है, गूगल है, तो ये क्या करते हैं, इंडिया में बिजनेस कर रहे हैं, ठीक है। इंडिया के अंदर काफ़ी सारी सर्विसेज ये प्रोवाइड कर रहे हैं। मान लीजिए इंडियन कोई कंपनी है जिसके एडवर्टाइज फेसबुक पे आ रहे हैं, तो फेसबुक उनसे पेमेंट ले रही है। तो इंडिया के अंदर बिजनेस करके ये जो कंपनियां हैं अपना क्या कर रही हैं, बिजनेस कर रही हैं, प्रॉफिट कमा रही हैं। अब यहाँ पे बिजनेस हो रहा है, प्रॉफिट हो रहा है, तो टैक्स भी इंडिया में देना चाहिए, लेकिन इंडिया को यहाँ पे टैक्स नहीं मिलता है, फाइन, क्योंकि जिस तरह से अभी जो बने हुए हैं कानून उसके हिसाब से परमानेंट एस्टेब्लिशमेंट होना ज़रूरी है यहाँ पे, और ये इनका कोई परमानेंट एस्टेब्लिशमेंट है नहीं इंडिया के अंदर। तो इस तरह की जो कंपनीज़ हैं इनको कहा जाता है non resident companies without permanent establishment, fine. ये नॉन रेजिडेंट कंपनीज़ हैं विदाउट एनी परमानेंट एस्टेब्लिशमेंट। तो इन कंपनियों को आ, क्योंकि ये इंडिया में प्रॉफिट कर रहे हैं, बिल्कुल जेन्युइन जो है टैक्स बनता है, आ, सरकार का हक है, सॉवरन राइट है, तो इनको टैक्स लगाने के लिए एक इक्वलाइजेशन लेवी के नाम से या Digital Tax के नाम से एक आ, ये टैक्स लगाया गया और इसको इंट्रोड्यूस किया गया फाइनेंस बिल 2016 के अंदर। 2016 में इसको यहाँ पे लगाया गया ताकि ये जो कंपनीज ये इंडिया में बिजनेस कर रही हैं इनके ऊपर टैक्स लगाया जा सके, गवर्नमेंट को टैक्स रेवेन्यू का नुकसान ना हो, जो कि उनका हक है। इसके अंदर क्या कहा गया, specific services are provided by the non resident not having a permanent establishment in India, उनके ऊपर ये टैक्स लगाया जाएगा। इक्वलाइजेशन लेवी कह लीजिए, Digital Tax कह लीजिए, Google Tax कह लीजिए, किसी भी नाम से आप बोल सकते हैं। Is charged at a rate of six percent on the amount of consideration receivable by the non resident. तो इसके अंदर क्या होगा, मान लीजिए कोई कंपनी है, इंडिया की कंपनी है, उसको फेसबुक को पेमेंट करना है, let us assume सौ रुपये का ये पेमेंट करना है, ठीक है, कि आपने हमारे को ये एडवर्टाइज वगैरह जो भी सर्विसेज दी इसलिए फेसबुक को सौ रुपये का पेमेंट बनता है। तो यहाँ पे ये कह रहे हैं कि ये जो सौ रुपये दे रहे हो आप, इस पर छः परसेंट का ये टैक्स लगेगा, जो भी अमाउंट दिया जाएगा उस पर छः परसेंट फ्लैट लगाया जाएगा, तो ये होगा। और यहाँ पे आपको क्या करना है, उस केस के अंदर ये छः रुपये कंपनी जो है, इंडिया की कंपनी जो पेमेंट कर रही है वो अपने पास ही रख लेगी, मतलब सोर्स पे ही डिडक्ट हो जाएगा टैक्स, और इसको पेमेंट होगा नाइन्टी फोर रुपीज़ का ही। इस तरीके से ये इक्वलाइजेशन लेवी या जो Digital Tax है ये वर्क कर रहा है। और इस केस में जो भी नॉन रेजिडेंट सर्विस प्रोवाइडर्स हैं वो डबल टैक्सेशन अवॉइडेंस एग्रीमेंट का बेनिफिट नहीं ले सकते। डी टी टी ए क्या होता है, डबल टैक्सेशन अवॉइडेंस एग्रीमेंट, ये एग्रीमेंट होते हैं कंट्रीज़ के बीच में साइन होते हैं, जिसमें ये होता है कि अगर कंपनी ने एक पर्टिकुलर चीज़ के लिए किसी देश में अपना जो है टैक्स दे दिया है तो उसी के ऊपर दोबारा दूसरी कंट्री में टैक्स नहीं लगेगा। तो उसके अंतर्गत ये बेनिफिट यहाँ पे नहीं लिए जाएंगे क्योंकि ऑलरेडी जो कंपनी है वो बिजनेस इसी देश में कर रही है, ठीक है, तो वो टैक्स यहीं पे दिया जाएगा। इसको थोड़ा सा और अपडेट किया गया और यहाँ पे इक्वलाइजेशन लेवी 2.0 लगाया गया फाइनेंस एक्ट 2020 के अंतर्गत, है ना, जिसमें जो स्कोप था पहले वाले 2016 वाले का, उसका स्कोप इंक्रीज़ किया गया। अब यहाँ पे आपने इंक्लूड किया है non resident e commerce operators, जैसे अमेजोन वगैरह है, इनको आपने इंक्लूड किया, ई कॉमर्स ऑपरेटर्स को इंक्लूड किया है कि अगर आप ई कॉमर्स सप्लाई या सर्विसेज दे रहे हो तो आप पे दो परसेंट की रेट से, है ना, जो भी वही रहेगा। मान लीजिए सौ सौ रुपये का पेमेंट देना है तो अब आप दो रुपये यहाँ पे रखोगे। तो फ्लैट टू परसेंट की रेट से आपने इक्वलाइजेशन लेवी लगा दिया है, है ना, ई कॉमर्स ऑपरेटर जो कि नॉन रेजिडेंट है। थ्रेशोल्ड लिमिट यहाँ पे रखी गई is two crore okay, equalisation levy के लिए टू करोड़ की रखी गई। देखिए इसमें ये थ्रेशोल्ड का क्या है आ, कि आपका जो एग्रीगेट पेमेंट है कि आपको कितना पेमेंट हो रहा है, उसमें अगर दो करोड़ से ज़्यादा का किसी कंपनी को पेमेंट होता है या उस कंपनी के तीन लाख से ज़्यादा जो है सब्सक्राइबर बेस है, तो आज आप देखोगे कोई भी छोटी से छोटी कंपनी भी होती है उसके तीन लाख से ज़्यादा सब्सक्राइबर बेस हो जाता है, और बड़ी बड़ी कंपनियां इनके तो लाखों करोड़ों के अंदर होते हैं, फाइन, और इवन बिलियंस में हैं। तो उस केस के अंदर ये जो थ्रेशोल्ड लिमिट है इसको क्रिटिसाइज़ भी किया गया कि ये तो बहुत ही कम है इंडिया जैसे केस के अंदर, है ना। आ, लेकिन यहाँ पे ओवरऑल पर्पस इंडिया का यही था कि एक जेन्युइन केस बनाया जाए जहाँ पे इंडिया के अंदर अगर कोई भी बाहर की कंपनी जो है प्रॉफिट जनरेट करती है, बिजनेस करती है, तो गवर्नमेंट का जो टैक्स है वो गवर्नमेंट को यहाँ पे मिल जाए। तो इसी के अंतर्गत ये जो आपके इंक्लूड किए गए हैं टैक्सेस वगैरह, ये इनकम टैक्स एक्ट के अंदर चेंजेस करके किए गए हैं ना, इनकम टैक्स को अमेंडमेंट यहाँ पे किया गया है और उसके माध्यम से ये किया गया है। तो ये पूरा कॉन्सेप्ट है, इसको गाफा वगैरह कई नाम से जाना जाता है विदेशों में, फाइन, गाफा टैक्स कह देते हैं, जैसे यूरोप में भी काफ़ी सारे देशों ने लगाया, फ्रांस है वगैरह, और यह है गूगल, एप्पल, ओके, फेसबुक है, और ये सब चीज़ें, अमेजोन। अभी क्या हुआ है, लास्ट ईयर जी सेवन देशों के अंदर ये सहमति बनी है कि ये जो Digital Tax है इसको आप हटाएंगे, और यहाँ पे हमने आपको कुछ फैसिलिटीज़ दी हैं, मिनिमम अल्टरनेटिव टैक्स की भी चर्चा हो रही है, मतलब सॉरी मिनिमम जो है कॉर्पोरेट टैक्स की भी चर्चा हो रही है फिफ्टीन परसेंट की रेट के साथ। तो अभी के लिए इंडिया और यूएसए के बीच में ये समझौता है, क्योंकि यूएसए की ही ये हैं, ये ज़्यादातर कंपनियां अगर आप देखोगे, प्लीज़ have a look, तो ये सब यूएस बेस्ड कंपनी है, माइक्रोसॉफ्ट है, गूगल है, फेसबुक है, ठीक है, नेटफ्लिक्स है, ये अमेजॉन है, ये सब। तो यूएसए इसका कड़ा विरोध हमेशा से करता रहा है कि आप हमारे साथ डिस्क्रिमिनेट कर रहे हो, ऐसा वैसा। तो इंडिया ने कहा कि ऐसा कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं है, हम किसी कंट्री के ओरिजिन के बेसिस पे नहीं लगा रहे हैं, हम जिस तरह की सर्विस प्रोवाइड की जा रही है उस बेसिस पे लगा रहे हैं। तो यूएसए ने इसका हमेशा से विरोध किया है क्योंकि उनकी कंपनियां जो है उनको नुकसान हो रहा है, लेकिन यहाँ पे जो देश है उनको भी तो टैक्स का नुकसान हो रहा है। तो इस उद्देश्य के साथ ही एक इनके बीच में एग्रीमेंट साइन हुआ है जहाँ पे कुछ कंडीशंस रखी गई हैं ना, टैक्सिंग राइट दिए गए हैं देशों को, और अगर वो धीरे धीरे अप्लाई किए जाते हैं तो दो हज़ार चौबीस तक अभी इंडिया लगा सकता है ना Digital Tax, उसके बाद इसको हटाया जाएगा, है ना, जैसे जैसे उन चीज़ों को इम्प्लीमेंट किया जाता है। तो ये लेटेस्ट अपडेट है Digital Tax या Google Tax जिसे कहा जाता है इसके रिगार्डिंग। ये गाफा वगैरह क्या है ये थोड़ी करंट में न्यूज़ में रहता है, इसके बारे में भी थोड़ा ध्यान रखेंगे। अब हम आते हैं इनडायरेक्ट टैक्स पे। इनडायरेक्ट टैक्स पे तो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये चीज़ें ध्यान रखिए। इसके अलावा सिक्योरिटी ट्रांजैक्शन टैक्स वगैरह ये लगते हैं, ये आपको सिक्योरिटी जो ट्रांजैक्शन टैक्स है, ये जो सिक्योरिटीज़ की खरीद फरोख्त होती है, ठीक है, कैपिटल गेन टैक्स है, ये आपने जो प्रॉफिट बुक किया है उसके ऊपर लग रहा है। मान लीजिए आपने कोई घर खरीदा, ठीक है, सौ रुपये में, अब एक सौ पचास रुपये में बेच रहे हो, पचास रुपये का प्रॉफिट है, उस पर ये सब कैपिटल गेन टैक्स, और ये सिक्योरिटी ट्रांजैक्शन है, शेयर का लेन देन है, उस पर ये सब टैक्स लगा।
तो ये आपके डायरेक्ट टैक्स के अंदर आ रहे हैं। अब आते हैं इनडायरेक्ट टैक्स वाले केस के अंदर, और इसमें जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से चीज़ें इंपॉर्टेंट है वो है GST. ठीक है, GST goods and service tax इसे कहा जाता है। इस पर काफ़ी लंबे समय तक चर्चा चली, लगभग 10 साल तक इस पर चर्चा चली और फाइनली 2017 जुलाई 2017 के अंदर इसको लागू किया गया। कौन से कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के द्वारा लागू किया गया? Hundred and first constitutional amendment act के द्वारा इसे लागू किया गया है। तो जुलाई 2017 से इंडिया के अंदर गुड्स एंड सर्विस टैक्स, जिसे हम शॉर्ट में GST कहते हैं, ये लागू है। क्यों लाया गया, कैसे ये काम करता है, इसको थोड़ा समझने का प्रयास करते हैं। ये एक तरह का क्या है, वैल्यू एडेड टैक्स है, मल्टी स्टेज टैक्स है। ये कैसे होगा? मान लीजिए कि आ, कोई यहाँ पे ब्रेड है, है ना, ब्रेड की अगर हम बात करें वन फिफ्टी रुपी की ये है और ये हंड्रेड रुपये का आपका वीट फ्लोर है, आटा है जिसे हम कहते हैं, आटा है, आटे से ब्रेड बनाई गई तो एक सौ पचास रुपये हुआ। अब इससे बर्गर यहाँ पे बनाया गया है तो let us से कि ये जो है आपका थ्री हंड्रेड रुपीज़ हम मान लेते हैं, है ना, अज्यूम करते हैं, आ, या फिर इसे टू हंड्रेड रुपीज़ मान लेते हैं। थ्री हंड्रेड थोड़ा महंगा हो जाएगा, अभी वैसे ही महंगाई काफ़ी ज़्यादा है। Let us assume कि हाँ टू हंड्रेड हम इसको मान के चलते हैं। और अब हुआ क्या, ये आपका है आटा, ठीक है, आटे से आपने ब्रेड बनाई, ब्रेड से फिर वो बर्गर बना, तो ये उसकी प्राइस है। ये ब्रेड की प्राइस एक सौ पचास रुपये है। यहाँ पे हम मान के चलते हैं कि जो टैक्स रेट है वो कितना है, दस प्रतिशत टैक्स रेट है। यहाँ पे अगर टैक्स रेट लगाई जाएगी तो सौ रुपये पे दस रुपये लगा, ठीक है, दस परसेंट के हिसाब से। एक सौ पचास पे दस रुपये लगेगा तो कितना हो गया, पंद्रह रुपये टैक्स हो गया। दो सौ रुपये पे दस परसेंट लगेगा तो यहाँ पे बीस रुपये टैक्स हो गया। टोटल टैक्स कितना हो गया, फोर्टी फाइव रुपीज़ आपने टोटल टैक्स यहाँ पे पे किया। तो ये क्या है, टैक्स के ऊपर आप टैक्स लगा रहे हो, टैक्स के ऊपर टैक्स लगा रहे हो। क्यों? क्योंकि ऑलरेडी सौ रुपये पे आप टैक्स दे चुके थे, लेकिन फिर आपने टैक्स के ऊपर टैक्स यहाँ पे लगाया। तो इसे हम कहते हैं cascading effect of the tax, cascading tax effect, मतलब टैक्स पे टैक्स लगाना। तो ये पहले समस्या थी, ठीक है, जिसका हल यहाँ पे निकालना चाह रहे थे। तो अब क्या होता है, अब वैल्यू एडिशन पे ही टैक्स लगेगा। जैसे कि अब क्या होगा, ये सौ रुपये है, इस पर दस परसेंट टैक्स है तो दस रुपये हो गया। अब इस एक सौ पचास में क्या है, ऑलरेडी वैल्यू एडिशन कितना है इसमें, मतलब सौ रुपये था वो तो ऑलरेडी यहाँ पे है, आपने कितना वैल्यू ऐड किया, आपने केवल पचास रुपये की वैल्यू ऐड की है, तो इस पचास रुपये पे टैक्स लगेगा दस परसेंट से। तो इस केस में कितना हो गया, पाँच रुपये टैक्स होगा। सिमिलरली एक सौ पचास से दो सौ रुपये ये बर्गर बन रहा है, अगेन वैल्यू एडिशन कितना है, केवल पचास रुपये का, तो अगेन पचास रुपये पे ही वैल्यू एडिशन पे टैक्स लगेगा, तो फिर पाँच रुपये होगा। तो ऐसे करके ये जो टैक्स बना, फर्स्ट वाले केस में बन रहा था पैंतालीस रुपये, सेकंड वाले केस में बन रहा है बीस रुपये। तो जो कंज्यूमर है उनको टैक्स के ऊपर टैक्स लगाने वाली जो प्रॉब्लम है उससे निजात मिली। तो ये आपको समझ आया, ये मल्टी स्टेज टैक्स है, हर स्टेज के ऊपर इस तरह से लगाया जाएगा। वैल्यू एडेड टैक्स क्यों कहा जा रहा है, क्योंकि हर वैल्यू एडिशन पे ये टैक्स लग रहा है। क्लियर।
अब GST ने क्या किया, बहुत सारे टैक्सेस होते थे, जैसे सेंट्रल लेवल पे हम देखेंगे एक्साइज है, ठीक है, स्टेट लेवल पे वैट लग रहा है, एंटरटेनमेंट टैक्स है, सर्विसेज के लिए अलग तरह के टैक्स हैं। तो इन सारे टैक्सेस को, काफ़ी सारे टैक्सेस को मिला के आपने क्या किया, एक टैक्स बना दिया, एक टैक्स बना दिया वन नेशन वन टैक्स के उद्देश्य के साथ, ताकि जो है बिजनेस करना ईजी हो, है ना, ओवरऑल economy की ग्रोथ हो, कंज्यूमर्स को बेनिफिट हो, इस उद्देश्य के साथ ये लाया गया। तो जब यहाँ पे लिखा जाएगा मल्टी स्टेज टैक्स, इसका मतलब आप समझ जाएंगे। वैल्यू एडिशन टैक्स का मतलब आप समझ जाएंगे, एक कैस्केडिंग इफेक्ट को कैसे हटा रहा है ये आप समझ गए। अब यहाँ पे लिखा है डेस्टिनेशन बेस्ड टैक्स। तो अभी क्या होता था, देखिए पहले जैसे मान लीजिए कोई महाराष्ट्र के अंदर अगर कोई प्रोडक्शन हो रहा है मोबाइल फ़ोन का, ठीक है, जहाँ पे प्रोडक्शन हो रहा है वहाँ पे उस स्टेट को टैक्स मिला करता था, ठीक है। अब क्या होगा, ये महाराष्ट्र के अंदर मोबाइल का प्रोडक्शन हो रहा है लेकिन इसको खरीदने वाला एंड जो कंज्यूमर है वो पंजाब में है, तो पंजाब को यहाँ पे ये टैक्स मिलेगा। इसलिए GST क्या है, डेस्टिनेशन बेस्ड टैक्स है। इसलिए आपने देखा होगा इसके इंप्लीमेंटेशन में जो इंडस्ट्रियलाइज स्टेट्स हैं कंपेरेटिवली लाइक तमिलनाडु, और इन्होंने थोड़ा विरोध यहाँ पे किया था, इवन सारे ही स्टेट ने विरोध किया था, तभी तो दस साल लगे। ये आइडिया आया दो हज़ार सात में, इस पर डिस्कशन स्टार्ट हुआ, इसको इम्प्लीमेंट होने में दस साल यहाँ पे लग गए। बहुत सारी मुश्किलें रही होंगी इसलिए दस साल लगे, क्योंकि यहाँ पे स्टेट्स के जो कॉन्स्टिट्यूशनल जो उनको दिए गए हैं राइट्स टैक्सेशन के, इन इन चीज़ों पे आपको टैक्स के अधिकार हैं, वो टैक्सेशन के राइट स्टेट्स ने यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट को दिए GST के अंदर, इसलिए इतना बड़ा ये समय यहाँ पे लगा। और एक इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म GST काउंसिल के रूप में यहाँ पे स्टार्ट की गई। GST जो है ये पेड किया जाता है कंज्यूमर के द्वारा, है ना, remitted to the government by the businesses selling the goods and the services. लेकिन जमा कौन करा रहे हैं, बिजनेस हाउसेज यहाँ पे जो GST रिटर्न भर रहे हैं वो करा रहे हैं। इसलिए हम देखेंगे कि हाँ यहाँ पे टैक्स इंपैक्ट अलग है और टैक्स का इंसिडेंस अलग है। फाइनल बर्डन तो कंज्यूमर पे आ रहा है ना, इसलिए इंसिडेंस। जहाँ तक हम बात करें, tax is applicable on the supply of goods and services. पहले वाले के अंदर क्या था, पहले मैन्युफैक्चरिंग के ऊपर रहता था, अब यहाँ पे ये सप्लाई के ऊपर रहेगा। मल्टीपल रेट्स रहेंगी और एट प्रेजेंट आप देखोगे पाँच परसेंट, बारह परसेंट और ये है आपका एटीन परसेंट, ठीक है, और ट्वेंटी एट परसेंट, ये वाली रेट्स आपकी वर्क कर रही हैं। मेजर फोर परसेंट के हिसाब से हम यहाँ पे चल रहे हैं, तो मल्टीपल रेट्स हैं। और यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो ये अलग अलग प्रोडक्ट्स हैं, you don't need to mug up these things, है ना, कौन से आइटम पे कितनी रेट लग रही है, इसको रटने की ज़रूरत नहीं है। कॉन्सेप्ट ध्यान रखिए, है ना, किस पे लग रहा है, फाइनल कौन दे रहा है, टैक्स इंसिडेंस किस पे है, टैक्स का बर्डन किस पे है, क्या इंपोर्टेड प्रोडक्ट्स के ऊपर भी लगता है तो बिल्कुल लगेगा, ठीक है, इंपोर्टेड आइटम्स हैं क्या उस पर लगाया जा सकता है, नहीं लगाया, तो इंपोर्टेड आइटम पे कस्टम ड्यूटी तो लगी रही है, इंडिया में आ रहा है तो कस्टम ड्यूटी तो उस पर लगेगा ही, इंपोर्ट टैक्स वगैरह, लेकिन उसके बाद GST भी लगेगा।
अब ये जो टैक्स होता है ये तीन तरह का आपका टैक्स रहेगा, S G S T, C G S T, I G S T. Fine. और इसको थोड़ा समझ लेते हैं। आपने कोई बिल लिया होगा आ, कभी भी, है ना, या आप ऑनलाइन कुछ मंगाते हैं तो अगर आपने उसको बिल को थोड़ा स्टडी किया होगा तो वहाँ पे या तो लिखा होता है एस जी एस टी, मान लीजिए सौ रुपये टैक्स लगा है, है ना, सी जी एस टी, तो दोनों में पचास पचास रुपये ये बांट के लिखा होता है, पचास रुपये इसका, पचास रुपये, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, अगर जो गुड्स है या सर्विसेज है वो विद इन the state he move कर रहा है, मतलब बाहर किसी स्टेट से नहीं आया, inter state movement is not there, तो S G S T C G S T लगता है आधा आधा। और एस जी एस टी मतलब state goods and service tax जो कि स्टेट यहाँ पे लगा रहे हैं, सी जी एस टी जो है सेंट्रल जी एस टी जो सेंट्रल लगा रहा है, तो ये फिफ्टी फिफ्टी आपका डिवाइड होकर लगता है। इंटर स्टेट अगर मूवमेंट है गुड्स का, ठीक है, अगर वो या फिर वो इंपोर्टेड प्रोडक्ट है, उस केस के अंदर क्या होगा, आई जी एस टी आपका लगाया जाएगा। इंटर स्टेट जो है उसके लिए आई जी एस टी आपका लगाया जाएगा। तो आई जी एस टी कई बार ऐसा लिखा हुआ होता है हंड्रेड, या तो ये दोनों एक साथ आएंगे या फिर ये सिंगल इस तरीके से लिखा आएगा। ये तीन तरीके के आपके टैक्सेस हैं। जहाँ तक हम बात करें, कस्टम ड्यूटी जो है वो तो लगी रही है, उसके अलावा आई जी एस टी भी लगेगा इंपोर्टेड गुड्स पे, ये ध्यान रखिएगा। इसी तरह से आपसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ये नहीं पूछेगा कौन से प्रोडक्ट पे कितनी रेट है, क्योंकि वो तो चेंज होती रहती है। आज किसी प्रोडक्ट पे अट्ठारह परसेंट है, हो सकता है कल को पाँच परसेंट कर दें, किसी पे बारह परसेंट कर दें, किसी पे कितना कर दें। तो ये हैं आपके पास में। और एग्जेम्पशन ध्यान रखिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। कौन कौन सी चीज़ें हैं जो अभी भी GST के दायरे से बाहर हैं, तो जितने भी पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स हैं अभी बाहर हैं। आप देखोगे पेट्रोल डीजल है उस पर GST नहीं लग रहा है ना। सेंट्रल गवर्नमेंट अपनी एक्साइज ड्यूटी लगा रही है और स्टेट अपनी अपनी तरफ से वैट लगा रहे हैं। तो इसीलिए तो ये चर्चा चल रही थी कि इसको भी GST के दायरे में ला दिया जाए ताकि ये जो टैक्स का बर्डन है थोड़ा सा कम हो जाए, लेकिन स्टेट अभी उस पर एग्री नहीं कर रहे हैं, सेंट्रल की तरफ से तो हाँ बोला गया है। और टब टबैको जो प्रोडक्ट हैं, एक्साइज ड्यूटी लग रही है, जो भी लिकर है, अल्कोहलिक कंजम्पशंस जो हैं, स्टाम्प ड्यूटी है, इलेक्ट्रिसिटी है, ये सब GST के बाहर हैं, इनको याद रखना है बिल्कुल। Central GST to cover the excise duty service tax, ये तो हम कर चुके हैं। स्टेट की तरफ से लग्जरी टैक्स है, वैट है, एंटरटेनमेंट टैक्स है, इन सबको जो है एक GST के अंदर इंक्लूड कर लिया गया है। तो पहले अलग अलग बहुत सारे टैक्स होते थे, बड़ा कॉम्प्लेक्स सिस्टम था, उसको सिंप्लीफाई किया है GST के माध्यम से। लेकिन ये जो रोड है GST इंप्लीमेंटेशन की, इतनी ईजी नहीं रही है। फाइन, यहाँ पे आपने देखा होगा GST कलेक्शंस काफ़ी कम रहे, है ना, और एक लाख करोड़ को क्रॉस करना भी बहुत बड़ी बात मानी जाती थी। लेकिन अब जो GST कलेक्शन आ रहे हैं रिसेंट में, जैसे अगर आप देखोगे अभी मई चल रहा है जब हम ये लेक्चर रिकॉर्ड कर रहे हैं, है ना, तो आप अगर अप्रैल 2022 की बात करते हैं तो यहाँ पे रिकॉर्ड हाई कलेक्शन हुआ है। I think 1.7 lakh crore something is there, 1.6 1.7 something lakh crore है, इतना ज़्यादा कलेक्शन है ना। और ये बहुत अच्छा एक साइन है कि GST का इम्प्लीमेंटेशन है। जब ये कहा गया था कि हाँ टैक्स के अंदर बढ़ोतरी होगी, टैक्स की चोरी के इंस्टांसेस कम होंगे, सभी लोग टैक्स यहाँ पे पे करेंगे, तो वो कहीं ना कहीं यहाँ पे देखने को मिल रहा है, जिसके लिए we definitely need to appreciate the government, ठीक है ना। उन्होंने जो टैक्स इवेजर इवेडर्स थे उन पे वर्क किया है, पूरे टैक्स सिस्टम को सिंप्लीफाई किया है और ये सारी चीज़ें।
अब देखिए जो GST का जो सिस्टम है, यहाँ पे हमने देखा था कि स्टेट्स ने जो अपने टैक्सेशन राइट हैं वो सेंट्रल को दिए, ठीक है ना। तो यहाँ पे डेफिनेटली एक इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म क्रिएट करना कि ये कैसे डिसाइड होगा किसी आइटम पे कौन सी टैक्स रेट लगाई जाएगी, क्या किया जाएगा। तो GST के अंदर कोई भी बदलाव होगा, किसी भी तरह का कोई भी बदलाव होगा, वो GST काउंसिल के अप्रूवल के साथ ही होगा, क्योंकि स्टेट्स को एग्री करना बहुत बड़ी चीज़ थी, क्योंकि स्टेट यहाँ पे क्या कर रहे हैं, अपने राइट्स जो हैं वो सेंट्रल को दे रहे हैं कि हाँ ठीक है आप GST लगाइए। तो स्टेट्स को यहाँ पे एक इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म क्रिएट किया गया, मतलब ये GST काउंसिल का एक इंस्टीट्यूशन बनाया गया, इसको कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर ऐड किया है बाकायदा आर्टिकल 279 ए, ये आर्टिकल आपको याद होना चाहिए, 279 ए के माध्यम से आपने एक GST काउंसिल बनाई, ठीक है ना। इस काउंसिल की जो चेयरपर्सन है वो वित्त मंत्री होते हैं, आ, इसको याद रखिएगा। और इसके अंदर आ, क्या रहेगा, देखिए जो स्टेट्स हैं उनको बहुत अच्छा जो है रिप्रेजेंटेशन दिया गया है। फाइन, अगर हम देखें यहाँ पे 33 मेंबर्स हैं, तो इसमें आप देखोगे दो मेंबर जो हैं सेंटर के हैं और 31 members are from 28 states and 3 union territories. तो आप दे, हम देखेंगे कि हाँ स्टेट्स को बहुत अच्छा रिप्रेजेंटेशन यहाँ दिया गया है, ठीक है, ताकि उनकी बात रखी जा सके। अब कोई भी चेंज होगा, चाहे वो टैक्स रेट में चेंज हो, किसी टैक्स रेट को हटाना हो, किसी प्रोडक्ट को कौन से टैक्स स्लैब में रखना है, कोई भी रूल्स है, रेगुलेशन है, एनीथिंग रिलेटेड टू GST अगर उसे चेंज करना है, we need the approval of the GST council. तो ये किया गया, इसको एक सक्सेसफुल एक्सपेरिमेंट माना गया इवन कोऑपरेटिव फेडरलिज्म का। ये आप लिख सकते हो जीएस पेपर टू में, इसको लिंक कर सकते हो फेडरलिज्म रिलेटेड इश्यूज में। एट प्रेजेंट अगर हम देखें GST काउंसिल में कौन कौन मेंबर्स हैं, finance minister as a chairperson हैं, state union minister of state in charge of revenue और फाइनेंस, ये ये भी मेंबर होंगे। और फिर जितने भी स्टेट्स हैं उनके जो फाइनेंस अपने अपने मिनिस्टर्स हैं या जो भी मेंबर नॉमिनेट किया जाता है स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा, वो वहाँ पे मेंबर रहेंगे। इसके अलावा एक ई वे बिल लागू किया गया, जैसा हम रिफॉर्म की बात कर रहे थे, चर्चा कर रहे थे अभी कि कैसे जो है GST कलेक्शंस बढ़ा है, तो गवर्नमेंट ने क्या किया है, अभी ई वे बिल लागू कर दिया है, इलेक्ट्रॉनिक वे बिल। इसमें क्या होगा, एक स्टेट से दूसरे स्टेट के अंदर अगर कोई भी प्रोडक्ट जा रहा है, उस प्रोडक्ट की अगर वैल्यू, कोई भी जो गुड्स है उसकी वैल्यू अगर पचास हज़ार से ऊपर है, पचास हज़ार से ऊपर है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, उसका इलेक्ट्रॉनिक ये बिल आपको लेके जाना पड़ेगा। पहले हम देखते थे कि स्टेट जो बॉर्डर क्रॉस हो रही हैं, है ना, वहाँ पे बहुत लंबी चौड़ी लाइन लगा करती थी, और वो थोड़ा सा अभी रिलैक्स हुआ है और टैक्स के रिगार्डिंग जो कलेक्शन है उसमें भी बढ़ोतरी देखने को मिली है ई वे बिल की वजह से। जो इवेडर्स हैं, टैक्स इवेडर्स, उनको भी पकड़ने में मदद मिली है। तो this is a kind of mechanism to ensure that goods being transported comply with the GST law, और ये ट्रैक किया जा सके मूवमेंट, है ना, टैक्स इवेजन को रोका जा सके, और ये एक बहुत अच्छे मैकेनिज्म में ये साबित हुआ है।
तो अभी तक जो चीज़ें हमने देखी हैं वो क्या पढ़ा हमने, डायरेक्ट टैक्स, जिसके अंदर एग्जांपल मैं वापस देता हूँ, इनकम टैक्स हो गया, तो इंडिविजुअल्स की इनकम पे लग रहा है, कंपनियों की इनकम पे कॉरपोरेशन टैक्स लग रहा है। इसी तरह से हमने Google Tax, Digital Tax की यहाँ पे चर्चा की है, ठीक है ना, मिनिमम अल्टरनेटिव टैक्स की चर्चा की है। तो ये सब जो चीज़ें हैं ये इसी में आएंगी, डायरेक्ट टैक्स के अंतर्गत आएंगी। इनडायरेक्ट टैक्स में GST है, एक्साइज ड्यूटी और ये सब आपकी आती हैं, GST वगैरह है। तो ये हुआ। इसके अलावा और कुछ टर्म्स हैं, बहुत सारी जो टर्म्स हैं या टैक्सेस हैं जो इसी टैक्सेशन वाले टॉपिक से रिलेटेड हैं, इनको भी हम समझने का प्रयास करते हैं। देखिए एक वर्ड यूज़ होता है surcharge और एक वर्ड यूज़ होता है सेस, ये दो वर्ड हैं, इनका क्या मतलब होता है? आ, ये एक तरह से समझिए टैक्स के ऊपर टैक्स है ना। surcharge का मतलब क्या है, जब ये कहा जाएगा कि अच्छा इसके ऊपर आपका surcharge लगाया जा रहा है ना, तो let us assume कि आ, कोई भी सौ रुपये किसी की इनकम है और उसके ऊपर यहाँ पे हम मानते हैं थर्टी परसेंट कोई टैक्स लग रहा है, है ना। तो थर्टी परसेंट यहाँ पे आ, अगर टैक्स लग रहा है हंड्रेड रुपी पे, तो ये हो गया तीस रुपये, कितना हो गया, ये टैक्स हो गया। अब यहाँ पे अगर कहा जाए कि surcharge भी लगेगा, है ना, surcharge भी लगेगा और कितना लगेगा surcharge, यहाँ पे अगर surcharge की रेट मान लेते हैं दस परसेंट है, तो तीस रुपये का दस परसेंट कितना हो गया, तीन रुपये। तो टोटल टैक्स लाइबिलिटी कितनी हो गई आपकी, तैंतीस रुपये हो गई, ठीक है। इस तरीके से वर्क करता है। इसी तरीके से सेस भी वर्क करता है, है ना, बिल्कुल मैकेनिज्म यही रहेगा, लेकिन सेस में क्या होता है, ये पर्टिकुलर एक पर्पस स्पेसिफिक होता है, है ना। जैसे यहाँ पे कहा जाए ये जो तीन रुपये का ये जो सेस है या surcharge है, जब ये कहा जाए कि एग्रीकल्चर वो है, है ना, एग्रीकल्चर पर्पस के लिए होगा, या फिर एजुकेशन के लिए तो एजुकेशन पर्पस के लिए होगा, हेल्थ है तो हेल्थ के पर्पस के लिए होगा। जब ये पर्पस स्पेसिफिक हो जाता है, है ना, पर्पस स्पेसिफिक हो जाता है, तब इसके लिए हम वर्ड यूज़ कर देते हैं सेस। बस इतना ही अंतर दोनों में है। एट प्रेजेंट हम देखेंगे हेल्थ है, एजुकेशनल, GST कंपनसेशन सेस लगा रखा है, क्योंकि GST के इंप्लीमेंटेशन के टाइम क्या था, जुलाई 2017 में लाया गया और स्टेट्स को ये आश्वासन दिया सेंट्रल गवर्नमेंट ने कि अगले पाँच साल तक अगर आपको जो GST के इम्प्लीमेंटेशन से अगर कुछ नुकसान हो रहा है तो अगले पाँच साल तक हम उसका कंपनसेशन देंगे, है ना, उसका भुगतान करेंगे, मुआवजे के रूप में वो दिया जाएगा। तो उसको एक्स्ट्रा पेमेंट देने के लिए गवर्नमेंट ने क्या किया, एक सेस लगा दिया जिसे GST कंपनसेशन सेस कहते हैं। और अभी कोरोना वगैरह के बीच में इस पर काफ़ी सारा डिबेट हुआ था, है ना, जहाँ पे स्टेट्स डिमांड कर रहे थे, फिर गवर्नमेंट ने बोरो किया, उधार लिया और फिर उनको पेमेंट किया। तो गवर्नमेंट ने ये जो सेस है, कंपनसेशन सेस, इसको बढ़ा दिया है, I think चौबीस पच्चीस तक बढ़ा दिया है, क्योंकि गवर्नमेंट को पेमेंट करना है। कोरोना के दौरान गवर्नमेंट के रेवेन्यू कम थे, लेकिन स्टेट्स को तो पेमेंट करना था, ठीक है। तो आ, सरकार की तरफ से यहाँ पे उधार लिया गया, उस उधार को चुकाने के लिए सेस एक्स्ट्रा लगाया गया है। ये चीज़ें आप ध्यान रखिएगा, बस मीनिंग ध्यान रखिए, surcharge क्या होता है, सेस क्या होता है, इनको थोड़ा सा कंसेप्ट ध्यान रखिएगा। फिर हम बात करते हैं Pigovian Tax. ये क्या होता है, देखिए काफ़ी सारे प्रोडक्ट होते हैं, काफ़ी सारी एक्टिविटीज़ होती हैं जिनको क्या करता है मार्केट जो है आ, उसके लिए आ, एक तरह से आप कह सकते हैं कि इनएफिशिएंट होता है मार्केट, फाइन। जैसा आप यहाँ पे देखेंगे फॉर एग्जांपल कोई कोल प्लांट है ना, थर्मल पावर प्लांट है, अब ये बिजली पैदा कर रहा है, लेकिन यहाँ पे काफ़ी सारा पॉल्यूशन भी हो रहा है, तो इसको पॉल्यूशन के लिए अलग से कोई चार्ज या पेनल्टी नहीं लगाई जा रही है, फाइन।
इसी तरह से तो ये क्या हो गया, एक तरह की नेगेटिव एक्सटर्नैलिटी हो गई, है ना, नेगेटिव एक्सटर्नैलिटी हो गई। और अगर हम पॉजिटिव एक्सटर्नैलिटी की बात करें तो मान लीजिए कोई भी ऐसी संस्था है, है ना, जो एजुकेशन यहाँ पे दे रही है, फ्री ऑफ कॉस्ट दे रही है, या जो भी है अपनी कॉस्ट, जेन्युइन कॉस्ट लेके भी अगर एजुकेशन दे रही है, तो उसके एजुकेशन के साथ क्या होंगे, बहुत सारे बेनिफिट होंगे। एजुकेशन के साथ वहाँ पे लोगों में अवेयरनेस होगी, सोशल कैपिटल जनरेट होगी, है ना, और एन नंबर ऑफ बेनिफिट्स रहेंगे। तो ये क्या हो गया, पॉजिटिव एक्सटर्नैलिटी होगी। तो ये जो पिगोवियन जो टैक्स लगाया जा रहा है, ये किसी भी ऐसी मार्केट एक्टिविटी पे लगाया जाता है जो जनरली क्या है, नेगेटिव एक्सटर्नैलिटी जिनकी होती है। जैसे ये पॉल्यूशन कर रही है तो कार्बन टैक्स लगा दिया, है ना। को, कोई व्हीकल हैं जो कि बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन कर रहे हैं तो उसके ऊपर इको टैक्स लगा दिया, eco tax, sugar sugary drink consumption है, तंबाकू वगैरह हैं, इनके ऊपर जो एक्स्ट्रा टैक्स लगाया जाता है वो इसी श्रेणी में आएगा। और इसका बहुत अच्छा एग्जाम्पल इको टैक्स है जिसको इंडिया यहाँ पे इंप्लीमेंट करने वाला है। आने वाले टाइम में इको टैक्स आप देख सकते हैं इंडिया के अंदर भी, जिसका पूरा नाम इकोलॉजिकल टैक्सेशन रहेगा। वो ऐसी एक्टिविटीज़ पे लगेगा जो कि एनवायरनमेंट को हार्म कर रही हैं, पॉल्यूशन कर रही हैं, है ना, एनवायरनमेंट को नुकसान पहुंचा रही हैं, उनके ऊपर जो टैक्स लगाए जाएंगे वो इसी Pigovian Tax की श्रेणी में आएंगे। एक होता है Tobin Tax, और ये जो Tobin Tax का नाम है, ये नोबेल प्राइज़ मिला था इनको, जेम्स टॉबिन को, इन्हीं के नाम पे रखा गया है। Tobin Tax में क्या होता है, एक तरह का जो भी करेंसी ट्रेडिंग हो रही है शॉर्ट टर्म के लिए, है ना, जो भी करेंसी के अंदर लेन देन हो रहा है उसके ऊपर ये टैक्स प्रपोज किया जाता है, है ना। एट प्रेजेंट आप देखोगे तो अभी कहीं पे भी Tobin Tax लगाया नहीं गया है, ये प्रपोज्ड टैक्स है जिसमें ये कहा गया कि करेंसी जो होती है उसके अंदर जो लेन देन है उसके ऊपर आप टैक्स लगा दीजिए। इससे क्या होगा, करेंसी थोड़ी स्टेबलाइज हो जाएगी, स्पेकुलेशन कम हो जाएंगे, करेंसी में स्टेबिलिटी देखने को मिलेगी और गवर्नमेंट को यहाँ से रेवेन्यू भी मिल जाएगा। फाइन। तो जो स्पॉट ट्रेडिंग यहाँ पे हो रही है करेंसी के रिगार्डिंग स्पेशली, इसके अंदर इमीडिएट डिलीवरी की चर्चा की जा रही है, तो उसके ऊपर आप यहाँ पे ये टैक्स लगाते हो। इससे क्या होगा, करेंसी स्पेकुलेशन रुक जाएंगे, गवर्नमेंट को रेवेन्यू यहाँ पे मिल सकता है। So this is the basic thing. Tobin tax is meant to apply to the financial sector participants, और अभी इसको इम्प्लीमेंट नहीं किया गया है, ये प्रपोज्ड ही है, अभी किसी ने भी कंट्री ने नहीं लगाया है। इसके और जो नाम है फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन टैक्स भी कहते हैं, रॉबिनहुड टैक्स के नाम से भी इसको जाना जाता है। और कुछ टर्म्स हैं। टैक्स बेस क्या होता है इसको समझते हैं। टैक्स बेस वो वैल्यू है जिसके ऊपर आपका टैक्स लगाया जाएगा, है ना। जैसे हंड्रेड रुपी, हंड्रेड रुपी पे दस परसेंट टैक्स लग रहा है, तो ये टैक्स रुपी यहाँ पे क्या हो गया, टैक्स बेस सौ रुपये हो गया। पाँच सौ रुपये पे लग रहा है तो टैक्स बेस क्या हो गया, पाँच सौ रुपये हो गया। तो tax base refers to the value of goods and services और इनकम जिसके ऊपर टैक्स इम्पोज किया जाता है। तो टैक्स बढ़ाने के दो तरीके होते हैं। देखिए सरकार को क्या करना है, टैक्स अपना कलेक्शन इंक्रीज करना है।
एक तरीका क्या है, अच्छा सौ रुपये इनकम है तो इस पर दस परसेंट टैक्स लगाते थे तो गवर्नमेंट को टैक्स कलेक्शन होता था दस रुपये का। गवर्नमेंट कहेगी हमें टैक्स कलेक्शन बढ़ाना है तो गवर्नमेंट पंद्रह परसेंट टैक्स लगा देगी, तो ये पंद्रह रुपये हो गया, बड़ी आसानी से टैक्स कलेक्शन बढ़ गया। लेकिन उसके अपने नुकसान हैं। इन केस अगर टैक्स कलेक्शन बढ़ता है बिना टैक्स रेट को बढ़ाए, ये दस परसेंट ही आपने रखा है, लेकिन ये जो टैक्स बेस है जो सौ रुपये था, आज ये टैक्स बेस पाँच सौ रुपये हो गया, गवर्नमेंट ने टैक्स रेट दस परसेंट ही रखा है, तो टैक्स कलेक्शन कितना हो गया, दस रुपये से सीधा पचास रुपये हो गया। तो ये जो केस होता है जो अभी हमने डिस्कस किया है, इसे हम क्या कहते हैं, टैक्स बायोन्सी। इसे क्या नाम देते हैं, टैक्स बायोन्सी। जहाँ पे जो टैक्स कलेक्शन इंक्रीज हो रहा है वो क्यों हो रहा है, टैक्स बेस के अंदर इंक्रीज होने की वजह से टैक्स कलेक्शन इंक्रीज हो रहा है, इसे हम नाम देंगे टैक्स बायोन्सी, जो कि एक अच्छी बात है क्योंकि टैक्स बायोन्सी के केस के अंदर एक्स्ट्रा बर्डन नहीं आ रहा है, लोगों की इनकम बढ़ रही है, तभी जो टोटल इनपुट है, टोटल जो आउटपुट है वो बढ़ रहा है, तभी आपका टैक्स बढ़ रहा है। केवल टैक्स रेट बढ़ा देंगे तो फिर लोगों को नुकसान होगा, उनकी सेविंग्स कम हो जाएंगी, वो कम खर्चा करेंगे, फिर economy को नुकसान होगा, डिमांड कम होगी, प्रोडक्शन कम होगा, economy में स्लो डाउन होगा। तो इसलिए टैक्स बायोन्सी पे फोकस किया जाता है। नेक्स्ट है एक टर्म टैक्स एक्सपेंडिचर। और टैक्स एक्सपेंडिचर का मतलब होता है गवर्नमेंट क्या करती है, गवर्नमेंट यहाँ पे प्रयास करती है कि हर क्षेत्र के अंदर जो है अच्छा डेवलपमेंट हो, ठीक है ना, और डेवलपमेंट को प्रमोट करने के लिए गवर्नमेंट की तरफ से काफ़ी सारे इंसेंटिव्स और ये सब दिए जाते हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल हम यहाँ पे मानते हैं ये जो पूरा रीजन है, है ना, we have this Chhattisgarh region and all, जो थोड़ा नक्सल अफेक्टेड एरिया है, लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म यहाँ पे है। गवर्नमेंट चाहती है यहाँ पे विकास हो, ज़्यादा इंडस्ट्रीज आएँ, तो गवर्नमेंट क्या करेगी, कंपनियों को कहेगी कि अगर आप यहाँ पे जाके कंपनी खोलते हो तो हम आपको क्या देंगे, टैक्स बेनिफिट देंगे, इंसेंटिव्स देंगे, आप यहाँ पे जाके आप अपनी कंपनी को खोलिए। तो इससे क्या होगा, पूरे एरिया का विकास होगा, रीजनल डेवलपमेंट जो है वो बैलेंस होगा, इनइक्वालिटीज़ कम होंगी, इंक्लूसिव डेवलपमेंट होगा। तो इस तरीके से गवर्नमेंट के द्वारा जो भी टैक्स कंसेशन, एग्जम्पशंस, छूट वगैरह दी जाती हैं, उसकी वजह से गवर्नमेंट का जो रेवेन्यू का लॉस हो रहा है, है ना, मान लीजिए गवर्नमेंट को यहाँ पे टैक्स के माध्यम से सौ रुपये प्राप्त होने थे, लेकिन गवर्नमेंट ने छोड़ दिया, ठीक है ना, नब्बे रुपये का छूट दे दिया, तो ये जो नब्बे रुपये का नुकसान हुआ ये किस में आया, टैक्स एक्सपेंडिचर में आएगा। तो इसको ध्यान रखिए, टैक्स एक्सपेंडिचर का मतलब ये नहीं है कि जो टैक्स कलेक्ट करने के लिए खर्चा कर रहे हैं वो है, है ना, ये थोड़ा ध्यान रखिएगा। ये एक बार क्वेश्चन था आईएएस मेंस के अंदर जहाँ पे टैक्स एक्सपेंडिचर मेंशन किया था, और काफ़ी सारे बच्चों का इसी वजह से वो क्वेश्चन अटैम्प्ट नहीं हो पाया क्योंकि उनको पता नहीं था टैक्स एक्सपेंडिचर का मतलब क्या होता है। तो बस ये छोटी छोटी चीज़ें हैं, ये आपको ध्यान रखनी है कि एग्ज़ाम का नेचर क्या है, किस तरीके से आपको पढ़ाई करनी है, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। फाइन, क्योंकि देखिए पूरी जो बुक्स हैं वो वहाँ पे हैं, उसमें काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी हैं जो आपको स्किप करनी है, नहीं पढ़नी है, अननेसेसरी आप वहाँ पे टाइम दे रहे हैं। काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें हैं जो बुक में नहीं है, but you need to cover those things. तो ये आपको पता होना चाहिए किस तरीके से करना होता है। यहाँ पे थोड़ा क्लास का बेनिफिट आपको मिल जाता है।
एक लाफर कर्व भी देख लेते हैं, लाफर कर्व चर्चा के अंदर भी रहा है इकोनॉमिक सर्वे के रिगार्डिंग। और लाफर कर्व में क्या होता है, देखिए टैक्स ये तो है रेवेन्यू, रेवेन्यू है और नीचे है टैक्स की रेट। तो जब टैक्स की रेट को बढ़ाया जाता है, मान लीजिए पाँच परसेंट था, फिर बढ़ाया गया दस परसेंट, पंद्रह, तो जैसे जैसे आप टैक्स की रेट को बढ़ा रहे हो तो एक हद तक एक लिमिट है, है ना, जहाँ तक टैक्स का जो कलेक्शन है, रेवेन्यू है आपका बढ़ता है। लेकिन अगर आपने बहुत ज़्यादा टैक्स बढ़ा दी, एक थ्रेशोल्ड है, उसके बाद अगर आप टैक्स रेट बढ़ाते हो तो लोग क्या देखेंगे, लोग यहाँ पे सोचेंगे कि ये जो टैक्स रेट है बहुत ज़्यादा है, ठीक है ना, ये जितना हमें पे करना चाहिए उससे काफ़ी यहाँ पे ज़्यादा है। तो they will start evading the taxes, है ना, टैक्स की चोरी स्टार्ट हो जाएगी, लोग टैक्स से बचने का प्रयास करेंगे और अल्टीमेटली क्या होगा, रेवेन्यू सफ़र होगा, सरकार को जो टैक्स से इनकम हो रही है वो यहाँ पे सफ़र होगा। इसी को लाफर कर्व के माध्यम से यहाँ पे दर्शाने की बात की गई है। तो कैसे क्वेश्चन पूछ सकता है, अच्छा लाफर कर्व किस किस के बीच में रिलेशनशिप बताता है और कैसा रिलेशनशिप बताता है, बस इतना पूछा जाएगा। क्या इन्फ्लेशन के बीच में बता रहा है, इन्फ्लेशन अनएम्प्लॉयमेंट के बीच में, समथिंग लाइक दिस, ठीक है। और ये आप मुझे बताइए फिलिप कर्व जो होता है, हमने पढ़ा है, फिलिप कर्व जो है किस किस के बीच में रिलेशन बताता है, let me know in the comment section. इसके अलावा हमारे पास दो टर्म हैं, देखने में एक जैसी लग रही हैं, टैक्स अवॉइडेंस और टैक्स इवेजन। इनमें क्या अंतर होता है? देखिए टैक्स अवॉइडेंस का मतलब है कि जो लूप होल्स हैं या जो अवेलेबल एवेन्यूज़ हैं जहाँ से आपकी टैक्स की बचत हो सकती है, जहाँ पे आप क्या कर सकते हो, सेविंग कर सकते हो, टैक्स को बचा सकते हो लीगल जो मीन्स हैं उसके माध्यम से, है ना, लीगल जो मीन्स हैं उसके माध्यम से आप टैक्स को बचा सकते हो, वो आएगा टैक्स अवॉइडेंस के अंदर। दूसरा होता है टैक्स इवेजन, जो है टैक्स की चोरी, जिसे हम क्या कहेंगे, टैक्स की आप चोरी कर रहे हो, जिससे ब्लैक मनी, ब्लैक मनी क्या होता है, जिस पर आपने टैक्स नहीं दिया, किसी भी तरह से वो पैसा कमाया गया हो, वो ब्लैक मनी में आ गया, वो टैक्स इवेजन हो गया, टैक्स की चोरी। तो ये इलीगल है, इलीगल है। Tax avoidance may not be illegal, fine, ये हो, ये लीगल है, लेकिन ये मॉरल कंपास के हिसाब से अगर आप देखोगे तो वो एक फैक्टर यहाँ पे हो सकता है, बन सकता है। तो this is all regarding this lecture. यहाँ पे हमने जो भी इंपॉर्टेंट इशूज़ थे टैक्स रिलेटेड उन सबको लिया है, एग्जाम के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट रहते हैं और ये सब आप देख सकते हैं। इस सेशन का पीडीएफ आपको इस टेलीग्राम पे प्राप्त हो जाएगा, ये टेलीग्राम चैनल है, इस पे आप मुझसे जुड़ सकते हैं। इसके अलावा और बहुत सारे फ्री सेशंस होते हैं जिनके लिंक इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ प्राप्त हो जाती है, लिंक भी दिया है और या नाम डाल के भी आप सर्च कर सकते हो टेलीग्राम को। इसके अलावा Unacademy से आप जुड़ सकते हैं। Unacademy आपको prelims के लिए टेस्ट सीरीज प्रोवाइड करा रहा है, घर बैठे आपको टेस्ट सीरीज मिल जाती है। बहुत ही नॉमिनल फीस है, सिक्स मंथ के लिए थ्री थाउजेंड की फ़ीस है और वन ईयर के लिए फोर थाउजेंड की फ़ीस है। अब इसमें आपको सेक्शनल टेस्ट भी मिलते हैं, फुल लेंथ टेस्ट भी मिलते हैं, सी सेट, जी एस सारे टेस्ट मिल रहे हैं। और सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि कई बार हमें क्या होता है, अपने खुद के वीक एरियाज आइडेंटिफाई करने में दिक्कत होती है ना। हमने टेस्ट दिया, now we are not able to I mean.
फोकस कि हमें कहाँ पे मतलब वर्क करना है, क्यों नंबर कम आ रहे हैं, कहाँ पे वर्क करना चाहिए, तो वो चीज़ में हमें हेल्प करेगी टेस्ट सीरीज़। और यहाँ पे आप अपने आइडेंटिफाई कर सकते हैं वीक एरियाज। Subscription कैसे लेना है, किसी भी Subscription के लिए, चाहे ये है या फिर हम पूरा कंप्लीट आपके कॉम्बो की बात करें जिसके अंदर आपका G S, optional, C set सब इंक्लूड है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Subscription का लिंक है, वहाँ पे जाके आप ले सकते हैं। Unacademy के साथ आप जुड़ सकते हैं, जो आपको देता है daily live classes, doubt solving sessions, okay, complete study material in printed form, answer writing, test series जैसे रिसोर्सेज, सी सेट, ऑप्शनल है ना, जीएस की प्रिपरेशन, ये सब आपकी इंक्लूड हो जाती है कॉम्बो Subscription में। और अभी ये कॉम्बो में आपको काफ़ी सारी सेविंग्स हैं, इसको आप ले सकते हो। Use the code R B live to get these maximum discounts and personalise guidance. कैसे आपको प्लस को इफेक्टिवली यूज़ करना है, अगर आपको प्रिपरेशन के दौरान कोई इशू होता है, you can also get in touch. So make sure you are using the code R B live to get the subscription. इसके अलावा आइकॉनिक में लाइव मेंटरशिप के बेनिफिट आप ले सकते हैं आइकॉनिक Subscription के साथ। नए बैचेस छः मई से स्टार्ट हो चुके हैं, नेक्स्ट वीक भी आपके नए बैचेस स्टार्ट होंगे, आ, तो आप यहाँ पे एनरोल करके सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। और सबसे अच्छी बात यह है, once you get the subscription, all the courses of all the educators will be free on Unacademy. ठीक है, चाहे आप बैच कोर्स कर रहे हैं या किसी भी एजुकेटर का कोई भी कोर्स करते हैं, वो सब आपके लिए फ्री हो जाता है। ज़ीरो परसेंट ई एम आई का ऑप्शन भी है, जो बच्चे इंटरव्यू में अपीयर कर रहे हैं वो Unacademy के मॉक इंटरव्यूज़ का बेनिफिट ले सकते हैं। This is all, don't forget to like, share, subscribe. All the best, have a great day.